नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं जेपी एसोसिएट के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके की चाल स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रही है, अभी क्या है कि नीचे के लेवल से तो हम लोगों को कई गुना रिटर्न्स मिल चुके हैं। ये स्टॉक्स अगर बावन वीक लो की बात करें तो लगभग एक रुपये के आसपास आपको जाता हुआ दिखाई दिया। तब से लेके अब तक जिस तरीके की रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, तो आप इस तेज़ी को देखकर जो है एकदम से जो है उतावलापन मत आ जाना, क्योंकि हो सकता है कि वापस से हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिले। क्योंकि फिलहाल में क्या है कि कोई भी बिजनेस हो, कोई भी कंपनी हो, अगर उसके फंडामेंटल्स मजबूत नहीं है तो अगर वो ऊपर की तरफ जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को रिकवरी भी देखने को मिल रही है, तो हो सकता है कि कोई ना कोई प्रमोटर्स के द्वारा चाल खेली जा रही हो, कोई ना कोई बड़ा दिग्गज जो है इसके अंदर निवेश करके लगातार स्टॉक्स प्राइस को ऊपर करता जा रहा हो। तो आप इस जो है छलावे के अंदर जो है मत फंस जाना, क्योंकि हो सकता है कि वापस से इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिले। तो दोस्तों सोचने वाली बात है, जिस तरीके की चाल फिलहाल में हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, तो अच्छे खासे रिटर्न्स तो हमें बन चुके हैं। अभी अगर एक महीने की पहले की बात करें तो लगभग तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास आप मान सकते हैं इस कंपनी का प्राइस, और ऊपर के लेवल पे बात करें तो लगभग हमारा जो प्राइस पैसा है वो दुगना कर दिया है कंपनी ने। कहने का मतलब ये कि लगभग सौ परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स हम लोगों को इस कंपनी के द्वारा, स्टॉक्स के द्वारा देखने को मिल चुके हैं। और फिर वापस जो है इसके अंदर हम लोगों को एक गिरावट का सिलसिला बनता हुआ नजर आ रहा है। तो पिछले छः महीने में किस तरीके की चाल देखने को मिली, तो दोस्तों जैसे कि हमने आपको बताया कि लगभग एक रुपये के आसपास तक ये आपको स्टॉक्स जाता हुआ दिखाई दिया, और वहाँ से लेके अगर अब तक के सिलसिला देखने की कोशिश करेंगे तो दो गुना तीन गुना भी आपका पैसा ही करता हुआ नजर आया है। तो लगातार जो है जिस तरीके की चाल इस कंपनी के अंदर हम लोगों को बनती हुई नजर आ रही है, तो फिलहाल में तो पॉजिटिव सेंटिमेंट्स ही कहा जा सकता है। बट दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि जिस तरीके से लॉन्ग टर्म के अंदर काफ़ी बड़ा खेल खेला गया, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा कि एक रिटेल इन्वेस्टर्स कहाँ तक सोच सकता है। वो सोच सकता है कि भाई कोई स्टॉक्स है, लगभग अगर थोड़ा सा पीछे चलें कि पाँच साल के दौरान लगभग उनतीस तीस रुपए के आसपास था, जब राकेश झुनझुनवाला ने भी इस कंपनी के अंदर निवेश किया सोलह रुपए के आसपास, उसके बाद भी ये स्टॉक्स जो है ऊपर जाने के बजाय नीचे ही जाता चला गया। तो कहने का मतलब ये है कि प्रमोटर्स बड़े-बड़े दिग्गज के द्वारा जो है रिटेल इन्वेस्टर्स को फंसाया गया है और स्टॉक्स प्राइस को लगातार गिराया गया है। अब भले ही इसके अंदर से हम लोगों को नीचे के लेवल से तेजी देखने को मिली हो, बट दोस्तों जो हमारे छोटे निवेशक थे वो तो अपना जो है लॉस बुक करके निकल गए ना, उन्हें तो लगा कि अभी कंपनी के अंदर जान बची नहीं है। तो ये चीज़ थोड़ी सी सोचने वाली होती है। फिलहाल में दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टस से देखें तो ये कंपनी लगभग दो हज़ार सात आठ के दौरान दो सौ छियानवे रुपये से भी ऊपर इसका स्टॉक्स प्राइस जो आपको देखने को मिलता था। तब से लेकर अब तक के अगर आप प्राइस पैटर्न देखने की कोशिश करेंगे तो लगातार हम लोगों को क्या है कि गिरावट ही देखने को मिली है। और लगभग बात करें तो दो हज़ार सत्रह सौ तो ये लगभग जब उनतीस तीस रुपये के आसपास तक गया था, तब से तो हम लोगों को इसके अंदर भयंकर गिरावट देखने को मिली है। तो ये चीज़ थोड़ी सी सोचने वाली है कि जिस तरीके से जिस तरीके से बावन वीक लो लगभग एक रुपये बनता हुआ नजर आया और बावन वीक हाई की बात करें तो लगभग आठ रुपये पच्चीस पैसे के आसपास बनता हुआ नजर आया। तो काफ़ी छोटी चाल जो है आप कह सकते हैं, बट रिटर्न के लिहाज से देखें तो काफ़ी बड़ी चाल है, क्योंकि एक रुपये का अगर कोई स्टॉक्स आठ रुपये चला जाता है तो हो सकता है कि आपका पैसा तो कई गुना कर दिया है, बट क्या है कि देखें तो इतनी बढ़िया चाल नहीं देखने को मिली कि जो लोग जो है लगभग दस रुपये पंद्रह रुपये के आसपास फंसे हुए हैं, कई हज़ार क्वांटिटी लेकर फंसे हुए हैं, तो उन लोगों को अभी भी निकलने का मौका नहीं मिला है। कुछ लोग तो क्या है कि अपना लॉस बुक करके निकल गए हैं, कुछ लोग जो है अभी भी ऊपर के लेवल पर फंसे हुए हैं। तो यही कारण है जिसकी वजह से जो है हमें इस कंपनी के अंदर इस तरीके का चार्ट पैटर्न देखने को मिला है। अब सबसे बड़ी बात निकल के आती है कि फंडामेंटल्स किस तरीके के हैं। हमने इसके अंदर पोजीशन तो बना रखी है, तो अगर हम उम्मीद करते हैं कि भाई छः रुपये का स्टॉक्स यहाँ से भी बीस रुपये के आसपास पहुँच जाए, तो उसके के लिए हमें क्या काम करना जरूरी है, उसके फंडामेंटल जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो दोस्तों मार्केट कैप के लिहाज से देखते हैं तो लगभग चौदह सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप इसका देखने को मिल रहा है। फिलहाल में अगर फेस वैल्यू की बात करें तो दो रुपये फेस वैल्यू का शेयर है। और डिविडेंड के बारे में बात करें तो डिविडेंड यील्ड कुछ भी नहीं है, डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराता है। और थोड़ा सा चार्ट पैटर्न आपने देख ही लिया है, तो आप एक बार और ऑब्जर्व कर सकते हैं लगातार पिछले एक साल से किस तरीके का हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है। फिलहाल में अगर पीयर कंपैरिजन्स की बात करें तो कंपनी कौन से नंबर पर आती है, लगभग छठे नंबर पर ये कंपनी आपको देखी जा सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि इस कंपनी से नीचे भी कंपनियां हैं। सागर सीमेंट है, लगभग चौदह सौ इक्यासी करोड़ के आसपास है उसका मार्केट कैप। तो अब देखते हैं कि इसके अंदर बिजनेस के अंदर हम लोगों को किस तरीके का उछाल देखने को मिल रही है। तो दोस्तों सेल्स ग्रोथ डाउन देखने को मिल रही है पंद्रह परसेंट नेगेटिव। प्रॉफिट ग्रोथ जो है उसके उसके अंदर जो है हम लोगों को उछाल देखने को मिला है। अगर हम थोड़ा सा पीछे चलें तो पाँच साल के अंदर लगभग पाँच परसेंट के आसपास जो है रिटर्न्स हम लोग मान के चल सकते हैं। तीन साल में लगभग इक्कीस परसेंट के आसपास। फिलहाल में क्या है कि ये हम लोगों को थोड़ा सा स्टेबल दिखाई दे रहा है। रिटर्न्स ऑन इक्विटी की बात करें तो वो बिल्कुल स्थिति उसकी बहुत ज़्यादा ख़राब है, लगभग पंद्रह परसेंट नेगेटिव के आसपास। आर ओ सी की बात करें तो उसके अंदर भी हम लोगों को कुछ खास जो है मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा। तो फिलहाल में आपने देखा कि रिटर्न्स की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, रिटर्न्स कुछ मिले नहीं है, प्राइस मोमेंटम नीचे है। तो काफ़ी सारे लोग हैं सोच रहे हैं कि भाई स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर का मोमेंटम देखने को मिले और हम अपनी पोजीशन जो है हल्के करते हुए नजर आए। अब दोस्तों देखें तो इसके अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स किस तरीके के देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले देखें तो दिसंबर 2019 के दौरान कंपनी के पास कर्जा था, लगभग 20 परसेंट के आसपास प्लेज होल्डिंग थी। सितंबर 2019 और जून 2019 लगातार अब देख रहे हैं कि 20 परसेंट के आसपास आपको इसके अंदर प्लेज होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। अब प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखें किस तरीके की है, लगभग अड़तीस परसेंट से ज़्यादा की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। पब्लिक की हिस्सेदारी लगभग 51 परसेंट के आसपास है। एफ आई एस की स्थिति देखने को मिल रही है लगभग six point seven six percent के आसपास। डी I S लगभग दो परसेंट से ज़्यादा, अदर्स कोई है नहीं। कहने का मतलब यह है कि अभी फ़िलहाल में अगर प्रमोटर्स ने अपना माल जो है इसके अंदर काबिज किया हुआ है, अभी भी जो है इसके अंदर जो है होल्डिंग बनाई हुई है।
फिलहाल में दोस्तों अगर सेल्स की स्थिति देखें किस तरीके की सेल्स देखने को मिल रही है, तो लगभग सितंबर 2019 में कितनी थी, 1022 करोड़ के आसपास थी। फिर उसके बाद में देखें तो बढ़ती हुई नज़र आई है, फिर उसके बाद गिरती चली गई। लगभग अगर सितंबर तक देखें दो हज़ार बीस तक तो सात सौ तिरसठ करोड़ के आसपास देखने को मिल रही है। सेल्स के लिहाज से बहुत ख़राब स्थिति इस समय जो है कही जा सकती है। अब देखते हैं दोस्तों अदर इनकम के बारे में किस तरीके से हम लोगों को उसके अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब देखते हैं दोस्तों अदर इनकम जो है किस तरीके की की है, तो फिलहाल में तो एक चीज़ ऑब्जर्व करने वाली बात है कि लगातार हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है। तो लगभग सड़सठ करोड़ रुपए के आसपास जो है 2019 के अंदर हम लोगों को देखने को मिली, सितंबर 2019 के। और अगर हम अभी की स्थिति देखें तो लगभग 27 करोड़ माइनस में, तो सोचने वाली बात है कि अभी फ़िलहाल में कंपनी को कुछ, कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ है। तो ये स्थिति जो है फिलहाल में निकल के आ रही है। सेल्स के जो जिस तरीके की सेल्स के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है, ये देखिएगा लगभग 2016 में किस तरीके की स्थिति थी, 8,655 करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी, और अब इस समय देखिएगा लगभग 4,619 करोड़ के आसपास देखने को मिल रही है। सिर्फ एक ही पॉजिटिव चीज़ है कि फिलहाल में सेल्स हो रही है, बट थोड़ी हो रही है, तो जिसकी वजह से कंपनी को थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा है। बट क्या है कि क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है, तो ये चीज़ थोड़ी सी ऑब्जर्व करने वाली है। फिलहाल में क्या है कि कंपनी इस समय जो है बहुत ही भयंकर स्थिति से गुजर रही है। जिस तरीके का चार्ट पैटर्न हमें कंपनी के स्टॉक्स प्राइस के अंदर देखने को मिला, तो फिलहाल में स्थिति बहुत ही ख़राब है। बाकी दोस्तों अगर आप फिर भी निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो अपने Financial Advisor से एक बार जरूर संपर्क कर सकते हैं। जो लोग ऊपर के लेवल पर फंसे हुए हैं उनके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप 10 से 15 रुपए के आसपास फंसे हुए हैं तो हो सकता है कि लॉन्ग टर्म में एक अपॉर्चुनिटी बने, वापस से जो है आपको ये जो है स्टॉक्स प्राइस ऊपर जाता हुआ दिखाई दे, तब आप इसमें जो है निकलने के बारे में जो है सोच सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SUBSCRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.